Hello and welcome back to my channel Anurag law classes. तो हम IPC पढ़ रहे थे और IPC में आज हम शुरू करेंगे अबेटमेंट, जो हमें चैप्टर नंबर फाइव में दे रखा है। तो इसमें हमें बता रखा है कि अबेटमेंट किस प्रकार से होता है सेक्शन नंबर 107 में। तो 107 में हमें बता रखा है कि अगर आप किसी को एनकरेज करते हैं कोई काम करने के लिए और वो जो एक्ट है वो क्राइम होता है, वो ऑफेंस होता है, और आप उसको एनकरेज करते हैं तो वो अबेटमेंट माना जाएगा। अब इसमें हमें बता रखे हैं कि अबेटमेंट किस किस प्रकार से हो सकता है। तो अबेटमेंट हमारा इंस्टिगेशन द्वारा हो सकता है, एड द्वारा हो सकता है, असिस्टेंस द्वारा हो सकता है, कमांड द्वारा हो सकता है और काउंसलिंग द्वारा हमारा अबेटमेंट हो सकता है। एक क्राइम जो होता है, अगर हम जैसे देखते हैं तो एक अगर क्राइम होता है तो उसमें मेंस रिया और एक्टस रियस दोनों ज़रूरी होते हैं। मगर अबेटमेंट में जो अबेटर है, अबेटर के पास तो होता है मेंस रिया जो कि होती है इंटेंशन, है ना, और एक्टस रियस जो एक्ट करते हैं वो ऑफेंडर करता है, वो जो अबेटेड पार्टी होती है वो करती है। और इसीलिए ये अबेटमेंट जो है इसे इनकोहेट क्राइम भी माना जाता है। इसमें एक हमारा केस है क्वीन वर्सेस मोहित। इसमें इसमें हमें बताया था सती माता की जय, सती माता की जय करते थे, तो उसकी वजह से फिर उसे उसे अबेटमेंट में लाया गया। इसमें ये हमें बता रखा है कि इंस्टिगेशन द्वारा कर सकते हैं, है ना, कंस्पायरेसी द्वारा कर सकते हैं, ये एड एड द्वारा कर सकते हैं, लीगल ओमिशन द्वारा कर सकते हैं, ठीक है। अब इसमें आगे है कि इंस्टिगेशन द्वारा कैसे होता है, है ना, कि इंस्टिगेशन द्वारा फर्स्ट में जो हमें बताया कि इंस्टिगेशन द्वारा कैसे होता है कि जब आप अबेटर को किस एक्टिव इंस्टिगेट करते हो, उकसाते हो आप उसे, है ना, और वो उकसाना डायरेक्ट या इनडायरेक्ट हो सकता है, ठीक है। इसमें एक केस है मदन मोहन सिंह वर्सेस गुजरात 2010। तो इसमें केस है मदन मोहन वर्सेस गुजरात 2010। तो इसमें हमें बताया कि मदन मोहन सिंह ने क्या करा, अपने ड्राइवर को डांटा, और क्योंकि वो सही गाड़ी नहीं चला रहा था, और उसने ड्राइवर को डांटा चार तारीख को, ठीक है। अब ड्राइवर ने जो सुसाइड कर लिया उसके डांटने की वजह से, ड्राइवर इतना आ, क्या कहते हैं डिप्रेशन में आ गया कि उसने सुसाइड कर लिया, और उसने सुसाइड करा तेईस तारीख को। तो कोर्ट ने ये ये लगाया कि उसने सत्रह दिन बाद क्या कहते हैं सुसाइड करा, और कोर्ट ने ये भी देखा कि अगर आप अपनी ड्यूटी नहीं कर रहे हैं तो इसमें आ, इसमें क्या कहते हैं जो ओनर है वो आपको डांट सकता है, और आप मतलब इतना प्रवोक थोड़ी हो जाएंगे डांटने से कि आप सुसाइड कर लेंगे। और सत्रह दिन बाद अगर आप सुसाइड कर रहे हैं तो आपके पास सफिशिएंट टाइम था सोचने का।
इसमें अब नेक्स्ट पढ़ते हैं abetment by conspiracy. Abetment by conspiracy तो कंस्पायरेसी द्वारा अबेटमेंट कैसे होता है कि जब कोई क्रिमिनल एग्रीमेंट कर दिया कर, करा जाता है इलीगल एक्ट करने के लिए, कोई एग्रीमेंट करा जाता है कि इलीगल एक्ट करेंगे तो उसमें अबेटमेंट बाय कंस्पायरेसी होती है। इसमें मान लीजिए जैसे कि नौकर है और नौकर ने क्या कहते हैं अपने नौकर ने चोरों के साथ कंस्पायरेसी कर ली कि क्या कहते हैं आ, मैं रात को दरवाज़ा लॉक नहीं करूँगा, तुम चुपके से आ जाना और चोरी करके चले जाना। तो ये अबेटमेंट बाय कंस्पायरेसी हो गया। अब पढ़ते हैं अब अबेटमेंट बाय एड। तो एड द्वारा अबेटमेंट कैसे होता है कि अगर आ, कोई अगर कमेंसमेंट हो रहा है किसी एक्ट का, है ना, और आप उसमें फैसिलिटेट करते हैं, आप उसमें सहायता प्रोवाइड प्रोवाइड करते हैं, तो वो अबेटमेंट बाय एड में आता है। इसमें जो है अबेटर जो है असिस्टेंस देता है, ठीक है, असिस्टेंस प्रोवाइड करता है और इसमें एक्टिव रोल होता है अबेटर का अबेटमेंट बाय एड में। ठीक है, सेक्शन नंबर 108 पे आ जाते हैं अब हम। सेक्शन नंबर 108 में हमें बता रखा है अबेटर कौन होता है। तो अबेटर में पहला हमें बता रखा है कि इलीगल ओमिशन द्वारा अबेटर हो सकता है। इसमें इलीगल ओमिशन में हमें बता रखा है कि एक स्पेक्टेटर जो होता है वो अबेटर नहीं होता, है ना। मगर अगर किसी इलीगल ओमिशन का अगर अगर क्या कहते हैं कोई पर्सन था, वो उस काम को करने के लिए उस काम को करने के लिए वो बाउंड था, ठीक है, उस काम को करने के लिए वो बाउंड था, मगर उसने वो काम नहीं करा, तो वो इलीगल ओमिशन में अबेटर माना जाएगा। जैसे मान लीजिए अगर कोई पुलिस वाला है, अगर कोई पुलिस वाला है वो एफआईआर लिखने से मना कर लेता है कि मैं तो तुम्हारी एफआईआर नहीं लिखूँगा, ठीक है, या फिर कोई वो आप पुलिस वाले से कहते हैं कि वो चोर जा रहा है और वो चोर को पकड़ता नहीं है, ठीक है, तो पुलिस वाला इसमें लीगल ओमिशन में एबेटर माना जाएगा। अब एक्सप्लेनेशन टू में आ जाते हैं। एक्सप्लेनेशन टू में हमें दे, दे रखा है कि अबेटर जो है वो रिजल्ट के ऊपर रिजल्ट नेसेसरी नहीं करता है कि कि ऑफेंस उसके ऊपर कि ऑफेंस पूरा हुआ, ऑफेंस का रिजल्ट नेसेसरी नहीं करता है अबेटर को लाइबल करने के लिए, ठीक है। इसमें अब नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन में पढ़ते हैं। एक्सप्लेनेशन थ्री में हमें बता रखा है कि अबेटर तब भी लाइबल होगा अगर अगर जो दूसरा अबेटेड पर्सन है वो इनकॉम्पिटेंट है क्राइम करने के लिए, ठीक है, तो भी अबेटर लाइबल होगा। अब एक्सप्लेनेशन फोर में आ जाते हैं। एक्सप्लेनेशन फोर में हमें बता रखा है कि abetment of an abetment is also a crime, कि अगर आप अबेटमेंट कर रहे हैं किसी और अबेटमेंट करने की तो भी वो क्राइम होगा। इसमें हमें बता रखा है कि ए बी सी, इसमें हमें बता रखा है कि ए बी और सी हैं। ए ए ने बी को अबेट करा, ठीक है, बी ने सी को अबेट करा और सी ने डी को सी अबेट करा और सी ने डी को अबेट करा कि जेड का मर्डर कर दे। तो ये ये सब भी अबेटमेंट में लाइबल होंगे। ठीक है, अब इसमें आ जाते हैं एक्सप्लेनेशन नंबर फाइव में। एक्सप्लेनेशन फाइव में हमें बता रखा है कि अगर कंस्पायरेसी हुई है अब किसी क्राइम को करने की, है ना, तो नेसेसरी होगा कि जो के जो पर्सन है वो भी अबेटर जो है उसमें कंस्पायरेसी में एंगेज हो। इसमें एक्सप्लेनेशन फाइव में हमें बता रखा है कि अगर कंस्पायरेसी हुई है किसी क्राइम को करने की तो अबेटमेंट अबेटर जो है उसमें कंस्पायरेसी में कंस्पायरेसी में भी एंगेज होगा। और इसमें एक बता रखा है कि अगर मान लीजिए कोई वर्बल परमिशन या साइलेंट असेंट या सिर हिला के कह दिया, ऐसे करके इशारा कर दिया, तो वो इंस्टिगेशन में नहीं आता है। ठीक है, इसमें जैसे मान लीजिए ए है, ए पर्सन ने, जैसे मान लीजिए ए पर्सन ने बी से कहा कि यार मेरा तो बैंक बैंक लूटने का मन कर रहा है, और ए ने बोला कि इशारा करके आँख मार के कि कोई बात नहीं लूट या बैंक जा। ठीक है, तो ए तो जो बी पर्सन है वो वो ये नहीं कहा जाएगा कि उसे इंस्टिगेट किया गया था। ठीक है, अब 108 ए में आ जाते हैं। 100 ए में दे रखा है हमें कि अगर अबेटमेंट हुआ है इंडिया में मगर ऑफेंस इंडिया के बाहर हुआ है, वो तब भी पनिशेबल होगा। ठीक है, 109 पे अब हमें यहाँ से 109 से पनिशमेंट दे जा देते हैं अबेटमेंट की, और जो पनिशमेंट है वो 120 तक हैगी पनिशमेंट अबेटमेंट की। तो 109 से 114 तक मैं आपको बता देता हूँ कि 109 से 114 तक जो हमें दे रखा है, 109 से 114 तक हमें दे रखा है कि अबेट अबेटेड ऑफेंस हुआ है और वो अबेटेड ऑफेंस जो है मतलब रीजनेबली फोरसीएबल था, तो और वो अबेटेड ऑफेंस हुआ है तो उसकी पनिशमेंट क्या होगी। 115 और 116, 115 और 116 हमें बताते हैं कि अबेटेड ऑफेंस पूरा कमिटेड हो गया है या फिर फुल्ली कमिटेड नहीं भी हुआ है तो भी उसकी पनिशमेंट आपको मिलेगी। 117 में हमें बताया गया है कि अबेटेड ऑफेंस अगर पब्लिक द्वारा किया जाए, 117 में हमें बता रख बता रखा है कि अबेटेड ऑफेंस अगर पब्लिक द्वारा किया जाए, 10 से ज़्यादा लोग हों उसमें, तो क्या सज़ा होगी। और 118, 119 और 120, One one eight, one one nine और वन ट्वेंटी में हमें पनिशमेंट बता रखी है कि अगर आप कोई डिज़ाइन को कंसील कर रहे हैं, ऑफेंस के, ऑफेंस का जो आपने डिज़ाइन बनाया उसे छुपा रहे हैं, तो भी आपको पनिशमेंट होगी। अब पढ़ते हैं 109। तो 109 में हमें बता रखा है कि अगर अबेटेड ऑफेंस हुआ है और उस अगर कोई एक्ट हुआ है और उसका जो कॉन्सिक्वेंस है वो अबेटमेंट में अबेटमेंट है, तो आपको पनिशमेंट मिलेगी अबेटमेंट की। आगे बढ़ते हैं, 110 पे आ जाते हैं। 110 में हमें बता रखा है कि अबेटमेंट अगर, अगर क्या कहते हैं, अबे, अबेट में अबेटेड पर, अब एक तो अबेटर होता है और एक अबेट, अबेटेड होता है, ठीक है। और अबेटेड की इंटेंशन अगर अलग है अबेटर से तो भी पनिशमेंट आपको मिलेगी। 111 में हमें बता रखा है कि अगर डिफरेंट एक्ट किया है ना, तो भी आपको पनिशमेंट मिलेगी। इसमें मान लीजिए जै-, जैसे जेड, जेड ने बोला कि सी को पॉइजन दे दे चाय में मिला के, मगर क्या कहते हैं सी ने चाय नहीं पी और जेड ने जो चाय बनाई थी उसकी, उस वो जो जेड ने जो चाय बनाई थी वो वाई ने पी ली, तो वाई पी के मर गया। तो ये भी ऑफेंस मान, तो इसमें भी पनिशमेंट मिलेगी। अब 112 में आ जाते हैं। 112 में हमें बता रखा है, ये रहा हमारा पहला, क्या कहते हैं, आप पढ़ सकते हैं। 112 हमें बता, बताता है कि जब, अ, अबेटेड, अबेटेड ने कोई एक्स्ट्रा ऑफेंस कर दिया है उस, अ, उस ऑफेंस के एडिशन में जिसके लिए वो अबेटेड, अबेटेड था, अबेटमेंट किया गया था उसका, और उसने अबेटेड ने कोई एक्स्ट्रा ऑफेंस कर दिया है, है ना, तो भी वो उसके लिए उसे पनिशमेंट मिलेगी, ठीक है। और इसमें बता, इसमें हम एक एग्जांपल से देखते हैं कि, अ, मान लीजिए एक पुलिस ऑफिसर है, उसने ए को अरेस्ट करने की कोशिश करी, ठीक है। इसमें एक पुलिस ऑफिसर है, उसने क्या कहते हैं ए को अरेस्ट करने की कोशिश कर रहा है, मगर बी आता है और बी उसे कहता है कि बी उसे इंस्टिगेट कर देता है कि अरे तेरे को तो ये पुलिस वाला पकड़ रहा है, इसे चोट वोट पहुंचा दे, इसे मार मार पीट और भग जाए यहाँ से। तो बी, अब बी क्या कहता, तो बी के इंस्टिगेट करने की वजह से ए जो है पुलिस वाले को मारता है, ठीक है। और पुलिस वाले को मारने के बाद, अ, क्या कहते हैं वहाँ पे जो और, और, और कोई लेडी वेडी थी, अ, उसके गहने भी लूट के भग जाता है। तो ए जो है, तो बी जो है इसके लिए भी लायबल होगा, ठीक है।
अब 113 में आ जाते हैं कि अगर क्या कहते हैं डिफरेंट इफ़ेक्ट आ रहा है, अगर अगर क्या कहते हैं डिफरेंट इफ़ेक्ट आ रहा है कि जो इफ़ेक्ट नहीं था एक्ट का वो इफ़ेक्ट नहीं आ रहा है और डिफरेंट इफ़ेक्ट आ रहा है, तो भी अबेटर जो है लाइबल होगा। अब आ जाते हैं 114 में। 114 में हमें बता रखा है कि जब अबेटर प्रेजेंट है और ऑफेंस कमिट हो गया है अबेटर की प्रेजेंस में, तो अबेटर जो अबेटर कंसीडर किया जाएगा कि वो उसी ने ही वो ऑफेंस कमिट किया है। और इसमें क्या कहते हैं, इसमें क्या कहते हैं अबेट अबेटेड ऑफेंस की ग्रेविटी जो है ज़्यादा रहती है, क्योंकि एक तो आप उसे पहले अबेट कर रहे हैं, आप पहले उसे उकसा रहे हैं क्राइम करने के लिए, और उसके बाद आप क्राइम पे भी हैं, वहाँ पे खड़े हुए हैं, है ना। और इसमें जो है प्रेजेंस जो है एविडेंसरी वैल्यू रखती है, ठीक है। अब ये क्या कहते हैं सेक्शन नंबर थर्टी फोर से अलग कैसे है, है ना। इसमें सेक्शन नंबर थर्टी फोर से अलग कैसे है, क्योंकि क्रिमिनल एक्ट अगर किया गया है बहुत सारे पर्सन द्वारा, ठीक है, और उनका बेसिक एम है, है ना, तो वो तो थर्टी फोर में आएगा। अगर बहुत सारे पर्सन द्वारा कोई एक्ट किया गया और उनका बेसिक एम है तो वो सेक्शन नंबर थर्टी फोर में आएगा, कॉमन इंटेंशन में जो हमने पहले पढ़ा था। और सेक्शन नंबर वन हंड्रेड फोर्टीन में हमें बता रखा है कि उनने पहले तो अबेट करा, उसे उकसाया, है ना, मगर उसका क्राइम करने का जो उसका उसका एक्टस रियस, उसमें एक्टस रियस तो था, मगर उसका क्या कहते हैं एक्टिव पार्ट नहीं था एक्टस रियस में अबेटर का, है ना, कि उस उसे मन तो था उसका, उसके पास मेंसरिया तो था कि उसने सोचा, फिर उसने उसे उकसाया कि इसका मर्डर कर दे, मगर उसमें उसका एक्टस रियस नहीं था, वो एक्ट नहीं करना चाह रहा था, है ना, और मगर उसका उसको मन तो था कि मैं ये करूँ, मगर एक्टिव पार्ट में नहीं था, इसलिए अबेटमेंट को हमें इनकोहिट क्राइम भी हम कहते हैं, ठीक है। और अगर क्या कहते हैं अबेटमेंट, अब पढ़ते हैं 115 और 116 को। तो 115 में हमें बता रखा है कि अगर ऑफेंस पनिशेबल है डेथ द्वारा, कि अगर क्या कहते हैं 115 और 116 में हमें बता रखे हैं कि अगर ऑफेंस फुल्ली कमिट हो गया या फुल्ली कहीं नहीं भी कमिट हुआ है तो भी आप लाइबल किए जाएँगे। और 115 में हमें बता रखा है कि ऑफेंस अगर डेथ द्वारा पनिशेबल है या लाइफ इम्प्रिजनमेंट द्वारा पनिशेबल है और कोई एक्सप्रेस प्रोविजन प्रोवाइड नहीं है पनिशमेंट का, तो इसमें क्या कहते हैं इसमें आ, और कोई आप इसमें तो कोई एक्सप्रेस प्रोविजन प्रोवाइड नहीं है तो आपको चौदह साल प्लस फाइन का आ, क्या कहते हैं जुर्माना होगा। और अगर आपने एक्ट कर दिया है तो आपको चौदह साल प्लस फाइन होगा। और अगर आप एक्ट अगर एक्ट नहीं हो पाया, एक्ट कमिट नहीं हो पाया तो सात साल और फाइन का आपको देना पड़ेगा।
116 में पढ़ते हैं कि जब क्या कहते हैं ऑफेंस पनिशेबल है इम्प्रिजनमेंट से, है ना, और इम्प्रिजनमेंट कोई एक्सप्रेस प्रोविज़न इम्प्रिजनमेंट उसके खिलाफ कोई प्रोवाइडेड नहीं है, तो अगर ऑफेंस कमिट नहीं हुआ है तो तो वन फोर्थ मिलेगी और पनिशमेंट मिलेगी one fourth of the longest term. ठीक है, जैसे छः से सात, जैसे छः से आठ साल तक की पनिशमेंट है तो आठ आठ साल की पनिशमेंट का वन फोर्थ निकाला जाएगा, है ना। तो इसमें लॉन्गेस्ट टर्म का वन फोर्थ होगा अगर ऑफेंस कमिट नहीं हुआ है तो। और ऑफेंस अगर कमिट नहीं हुआ है और अबेटर जो है पब, पब्लिक सर्वेंट है, है ना, और अबेटर जो है पब्लिक सर्वेंट है तो हाफ मिलेगा उसे लॉन्गेस्ट टर्म का और फाइन भी हो सकता है। अब आ जाते हैं सेक्शन नंबर 117 पे। 117 हमें बताता है कि पब्लिक के अबेटिंग ऑफेंस बाय पब्लिक, ठीक है, यानी कि 10 से ज़्यादा पर्सन जब होंगे तो पब्लिक माना जाएगा। तो इसमें हमें बता रखा है कि तीन साल तक की सज़ा होगी और फ़ाइन हो सकता है। और इसमें एक हमें कंसीलिंग डिज़ाइन का भी बता रखा है कि अगर आप डिज़ाइन को कंसील कर रहे हैं तो क्या होगा। तो अगर आप क्या कहते हैं डिज़ाइन को कंसील कर रहे हैं इंटेंशनली और नॉलेज है आपके पास कि ये कोई क्राइम के फैसिलिटेशन को, कमीशन को फैसिलिटेट करेगा, तो भी आपको सज़ा होगी। ठीक है, अब 119, 118 में हमें बता रखा था कि आप अगर क्या कहते हैं डिज़ाइन को कंसील कर रहे हैं। और अब 119 में हम पढ़ते हैं, 119 में हमें बता रखा है कि पब्लिक सर्वेंट द्वारा अगर अबेटमेंट किया जाएगा तब। तो इसमें हमें बता रखा है कि अगर क्राइम जो है पनिशेबल है डेथ द्वारा या इम्प्रिजनमेंट है तो और ऑफेंस कमिट हो गया है तो 10 साल की सज़ा मिलेगी। और अगर क्राइम पनिशेबल है डेथ से अलग या लाइफ इम्प्रिजनमेंट से अलग तो हाफ मिलेगी लॉन्गेस्ट टर्म की। और अगर ऑफेंस कमिट नहीं हुआ है तो वन फोर्थ मिलेगी और फाइन हो सकता है। ठीक है, इसमें अब 120, 120 पे आ जाते हैं। लास्ट सेक्शन है हमारे अबेटमेंट का। लास्ट सेक्शन हमारे अबेटमेंट का कि अबेटमेंट का अगर क्राइम है पनिशेबल विद इम्प्रिजनमेंट, के इम्प्रिजनमेंट द्वारा पनिशेबल है क्राइम, और क्या कहते हैं ऑफेंस कमिट हो गया है तो वन फोर्थ मिलेगी मैक्सिमम टर्म के, जो क्राइम की मैक्सिमम टर्म थी उसका वन फोर्थ मिलेगी। और अगर ऑफेंस कमिट नहीं हुआ है तो वन एट्थ मतलब एक, एक बटे आठ मिलेगी मैक्सिमम टर्म की। ठीक है, अगर आप मेरी वीडियो यहाँ तक देख रहे हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.